सुर्खियों में कैसे रहना है ये लालू के बेटे तेज प्रताप यादव से सीखें। मौका चाहे कोई भी हो, तेज प्रताप अपने दिल की बात न सिर्फ कह जाते बल्कि भड़ास निकालने में भी पीछे नहीं रहते। आरजेडी के पच्चीसवें स्थापना दिवस में भी कुछ ऐसा हुआ और छोटे भाई तेजस्वी पर उनके लपेटे में आ गए। जब तेज प्रताप यादव पटना के आरजेडी दफ्तर में मंच साझा कर रहे थे, मंच पर चढ़े तो लगा कि वो भी बाकी नेताओं को तरह अपनी पार्टी का गुणगान करेंगे, लेकिन ये क्या, वो जब शुरू हुए तो उन्होंने पार्टी के कई नेताओं के साथ साथ छोटे भाई तेजस्वी को भी लपेटे में लिया। तेज प्रताप ने कहा कि मुझे पूजा पाठ करने में आज वक्त लग गया, जिसके चलते कार्यक्रम में आने से देरी हो गई। ऐसे में तेजस्वी यादव बाजी मार गए और मंच पर आकर पहले बैठ गए। इसके बाद तेज प्रताप ने इशारों इशारों में प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह समेत कई नेताओं को लपेटे में लिया। तेज प्रताप ने बोला कि मैं जब भी मंच पर आता हूं तो पिताजी की तरह मनोरंजन करने का काम करता हूं। संगठन में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो संगठन को आगे जाने देना नहीं चाहते। मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन सच्चाई को लोग सुनना नहीं चाहते। हम इशारे में बहुत बात बोल गए हैं। राष्ट्रीय जनता दल यानी कि आरजेडी की रजत जयंती समारोह के मौके पर तेज प्रताप यादव ने कहा कि हमने पिताजी यानी लालू प्रसाद यादव की विचारधारा को फॉलो करने का काम किया है। पिताजी ने छात्र जीवन से राजनीति की शुरुआत की, इसीलिए मैंने भी अपना दाखिला बी एन कॉलेज में कराया। बी एन कॉलेज के जिस क्लासरूम में, जिस बेंच पर पिताजी बैठते थे, हम भी वहीं चुपचाप बैठे। संगठन में समुद्र होता है, इसमें उतार चढ़ाव होता रहता है। कई बार लोग नाराज हो जाते हैं, उन्हें मनाने का काम भी किया जाना चाहिए। तेज प्रताप यादव ने कहा कि जब मैं बोलता हूं तो कुछ लोग हंसते हैं, जब पिताजी बोलते थे तब भी विरोधी लोग ऐसा ही करते थे। बहुत सारे लोग तरह तरह की खबर बातें करते हैं, लेकिन मेरे पीछे कोई क्या बोल रहा है मैं उस पर ध्यान नहीं देता। लगे हाथ तेज प्रताप यादव ने आरजेडी की महिला कार्यकर्ता की बात के कर डाली। उन्होंने कहा कि पार्टी की महिला कार्यकर्ताओं की शिकायत है कि पार्टी कार्यालय में महिलाओं के लिए बैठने की जगह नहीं है। तेजस्वी यादव को तो ज्यादा वक्त नहीं मिलता है, लेकिन मैं तो हमेशा पार्टी कार्यालय आता रहता हूं। तेजस्वी यादव तो देश दुनिया में व्यस्त रहते हैं, जब वह दिल्ली चले जाते हैं तो मैं यहां आकर मोर्चा संभाल लेता हूं।